हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। यहाँ पे देखिए आज का जो ये सेशन होने वाला है, हम लोग RPSC का पेपर सॉल्व कर रहे थे और जैसा कि आप सभी को जानकारी हो चुकी है कि पीजीटी का जो एग्ज़ाम डेट है वो आपका सतारह सत्रह और अट्ठारह अगस्त 2021 का, और TGT आपका छः से सात के बीच में है। ठीक, तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आप लोगों को मिल चुका होगा और RPSC का सितंबर में है और हायर का डेट फ़िलहाल अभी नहीं आया, जीआईसी का आपका भी सितंबर में है। तो इस तरह से यहाँ पे जो हम लोगों ने सॉल्व किया था फर्स्ट पेपर में आप लोगों ने देखा होगा कि डेढ़ सौ प्रश्न वहाँ पे, और जो प्रश्न का ये स्तर आपके पीजीटी, जीआईसी, TGT इसी लेवल का है। ठीक, कुछ प्रश्न इसमें जो सेकंड पेपर वाला ही हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, इसमें लेवल का अच्छा लेवल का कुछ प्रश्न है, ऐसा नहीं है। हालाँकि प्रैक्टिकल भी इसमें शामिल है, लेकिन ये सारे प्रश्न आपके यहाँ पे लगभग तीन सौ प्रश्न तो हो ही जाएंगे। ठीक, तो आज इस वीडियो में हम लोग पचास प्रश्नों को देखेंगे और पचास कल देखा था, तो यदि आप इसको सॉल्व नहीं किया तो इसको देख लीजिए। और प्रॉपर इसमें थोड़ा सा डिटेल में भी अब हम लोग चल रहे हैं, क्योंकि डायरेक्ट टॉपिक टू टॉपिक या ऑप्शन वाइज यहाँ पे नहीं देख रहे हैं। ठीक, और इस चैनल पे यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे आगे जो भी वीडियोज़ आपको मिलने वाले हैं उसका नोटिफिकेशन अपने आप मिल जाए। ठीक, और साथ ही साथ यहाँ पे बता दिया जाए कि जो आपका होने वाला है पेपर पीजीटी और TGT, ठीक, इन दोनों को ध्यान में रखते हुए आपका एक जुलाई से यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर रहे हैं, टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक, टोटल ये आपका दस टेस्ट कराए जाएंगे, जिसमें आपका दो दो दिन का या तीन दिन दिन का अंतराल आपको यहाँ पे दिया जाएगा, जिससे आप इस टेस्ट को रिवीजन भी कर पाएँ और इसका एक्सप्लेनेशन भी आपको अवेलेबल हो पाए। ठीक, तो यदि आप इससे इंटरेस्टेड हो या इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करें, वहाँ पे आपको टोटल जो एक सौ पच्चीस प्रश्न रहते हैं पूरा एक सौ पच्चीस पच्चीस पे कराए जाएंगे और सारे यूनिट से ऑलमोस्ट लगभग बराबर यहाँ पे प्रश्न आपको दिए जाएंगे। ठीक, तो यहाँ पे देखिए आपका जो दिया गया है सूची वन और सूची दो को यहाँ पे सम्मिलित करना है, इक्यावनवा प्रश्न है। ठीक, पचास प्रश्न में देखेंगे इक्यावन से लेके सौ तक, क्लियर हुआ। तो सूची वन और सूची दो की बात करें तो इसमें देखिए प्रस्तावक हैं और कौन सा सिद्धांत उन्होंने दिया था। और DSSB का जो एग्जाम होने वाला है ग्यारह जुलाई के लिए, उसके लिए भी ये सभी टेस्ट और जो आपका यहाँ पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं वीडियोस, तो उसको भी आप देखेंगे, काफ़ी यूजफुल होने वाला है आप सभी के लिए। यहाँ देखिए बेबर की हम लोग बात करें पहले, इक्यावनवा प्रश्न है, तो इसमें बेबर, माल्थस और वान थ्यूनन क्रिस्टालर, तो मांथन का माल्थस का जो सिद्धांत था वो किससे संबंधित है? ठीक, तो माल्थस आपका ये जनसंख्या सिद्धांत से है, बेबर का किससे है? ठीक, तो बेबर आपका ये औद्योगिक अवस्थिति से संबंधित है। वान थ्यूनन का मॉडल क्या है?
और क्रिस्टालर का क्रिस्टालर का तो आपका केंद्रीय स्थान सिद्धांत हो गया, सेंट्रल प्लेस थ्योरी होता है, ठीक, यानी डी का थ्री हो गया। और वान थ्यूनिन का आपका कृषि अवस्थिति सिद्धांत है। तो इस आधार पर राइट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट है the tribal population of Andaman and Nicobar island belongs to, यानी अंडमान और निकोबार द्वीप समूहों की जो आदिवासी जनसंख्या है वो किससे संबंधित है? ऑस्ट्रेलाइड हैं, कॉकेसाइड हैं, मंगोलाइड हैं, निग्रोइड हैं। अब देखिए ये हम आपको कराएंगे जो प्रजातियों का वर्गीकरण है, ये हमने आपको वीडियो भी अवेलेबल कराया है, जो पीजीटी बैचेज में शामिल हैं जो लोग, उनको यहाँ पे बताया भी गया है, जो प्रजाति का वर्गीकरण भी हमने कराया मानव प्रजाति का, ठीक। टेलर का भी उसमें बताया गया। तो इसमें अंडमान निकोबार में जो आदिवासी जनजातियाँ पाई जाती हैं वो किस प्रजाति से संबंधित हैं, ऐसा यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछा गया है। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये जनजातियाँ आपका निग्रोइड से संबंधित हैं। 53 में देखिए, who propounded the goal achievement matrix techniques in regional planning. तो रीजनल प्लानिंग में किसने ध्येय प्राप्ति मैट्रिक्स तकनीकी का उपयोग किया या किसने जो है रीजनल प्लानिंग यानी प्रादेशिक नियोजन में इस तकनीक को विकसित करने का श्रेय किसे जाता है? तो ये मॉरिस हिल महोदय हैं, ठीक। ये देखिए, ये याद रखिएगा, ये एक नया आपको टेक्निक्स भी देखने को मिल रहा है क्योंकि आसानी से ये नॉर्मल किताबों में चीज़ें नहीं मिलेंगी। आगे देखिए, which of the following market location optimum in the given diagram of industrial landscape. ये देखिए आपका यूजीसी का रिपीटेड प्रश्न है। यहाँ पे बोल रहा है कि औद्योगिक भूदृश्य के लिए दिए गए आरेख में से कौन सा जो है बाजार की स्थिति अनुकूलतम है, कहाँ पे जो है बाजार की स्थिति सबसे अनुकूलतम है। तो जो स्मिथ का सिद्धांत है उसका पूरा यहाँ पे वही फिगर ही बनाया गया है, ठीक। उसमें तीन फिगर हमने बना के आपको बताया भी है, वही फिगर यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे दे रहा है कि कौन सा जो है बाजार स्थिति का अनुकूलतम स्थिति प्रदर्शन कर रहा है। ये जो दिया गया ये आपका कैसी है, ये वैल्यू लाइन है, मूल्य रेखा को प्रदर्शित करती है। ये आपका क्या है, ये उत्पादन रेखा को बताती है, ठीक। और यहाँ पे दिया है कि पहली स्थिति यानी यहाँ पे हो या यहाँ पे लोकेशन हो या यहाँ पे लोकेशन हो या यहाँ पे लोकेशन हो, कहाँ पे ज़्यादा सही रहेगा, ठीक। देखिए सही कहाँ पे होता है, पहले तो यहाँ पे आप देखेंगे तो जो वैल्यू है यहाँ पे आपका वैल्यू कम है, ठीक, उत्पादन भी कम हो रहा है। यहाँ पे देखिए उत्पादन क्या है, यहाँ पे इसके बीच हम लोग बात करें इसके बीच, तो उत्पादन इसकी अपेक्षा जो है उतना ये दिखा नहीं रहा है इसमें। ठीक, जो फर्स्ट स्टेज में भी वही स्थिति है, थर्ड में भी वही है, मूल्य का मान यहाँ पे अलग दिया है। और फोर्थ स्थिति में देखिए यहाँ पे दोनों एक दूसरे को काट रहे हैं, यानी कि यहाँ पे आपका मूल्य रेखा उत्पादन रेखा दोनों लगभग बराबर हैं। ठीक, उत्पादन और मूल्य दोनों बराबर हैं, जबकि यहाँ पे कह रहा है कि कौन सी बाजार की स्थिति सबसे अनुकूलतम होगी, तो सबसे अनुकूलतम स्थिति यहाँ पे आपका हो जाएगी दो नंबर की, क्योंकि जो प्रोडक्शन है, प्रोडक्शन मैक्सिमम जहाँ पे उत्पादन रेखा की जो ऊंचाई सर्वाधिक कहाँ पे है, वहीं आपका बाजार, वही आपका बाजार स्थिति के लिए सबसे ज़्यादा अनुकूलतम होगा। ठीक, कि बाज़ार वहाँ पे क्योंकि प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो आसानी से बाज़ार में यहाँ पे ये उपलब्धता भी इसकी ज़्यादा हो जाएगी और इसका वैल्यू भी ज़्यादा बढ़ेगा। ठीक, यहाँ पे देखिए प्रोडक्शन इतना हुआ, वैल्यू आपका यहाँ पे दे रखा है, तो इसमें राइट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। आगे देखिए पचपन में the number of stages in Toffee's transportation development model, ये देखिए आपका ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन Geography से है। ठीक, तो इसमें दिया है कि टॉफे गोरिल और टाफे दो लोग हैं। ठीक, दोनों ने परिवहन मॉडल के बारे में बताया। इसमें बोल रहा है कि टाफे के परिवहन विकास मॉडल में कितनी अवस्थाएं हैं। चलिए अच्छा सा प्रश्न है ये। तो टाफे के जो परिवहन मॉडल है उसमें अवस्थाओं की संख्या कितनी है, तो उसमें टोटल टाफे ने छः स्टेजेस बताए हैं। ठीक, ट्रांसपोर्टेशन डेवलपमेंट के। तो हम लोग इसके बारे में देखेंगे, डिटेल में देखेंगे। ट्रांसपोर्टेशन मॉडल में टाफे और गोरिल का, हालांकि जो NET का बैच है उसमें ये कराया गया है टाफे का मॉडल भी और गोरिल का। आगे देखिए 56 नंबर जो प्रश्न दिया है कि क्षेत्रीय असमानताओं के मापने की विधियां, यानी कि जो आपका रीजनल डिस्पैरिटीज़ होती हैं, क्षेत्रीय असमानता होती है, उसको किस विधि से मापा जा सकता है। ठीक, तो उसको मापने की विधि यहाँ पे आपका देखिए क्रम कोटि संकलन यानी कि समेशन ऑफ रैंक, चतुर्थांश सूचकांक यानी क्वार्टाइल इंडेक्स, विचलन सूचकांक यानी डेविएशन सूचकांक, उसके बाद चौथा आपका प्रधान घटक यानी प्रिंसिपल कंपोनेंट। तो इसमें हम लोग देखें तो जो रीजनल डिस्पैरिटी यानी कि किसी प्रादेशिक असमानता की बात करें तो वहाँ पे जो समेशन ऑफ रैंक यानी क्रम कोटि संकलन भी महत्वपूर्ण होता है, चतुर्थांश सूचकांक भी वहाँ पे काम करता है, विचलन सूचकांक भी आवश्यकता होती है और प्रधान घटक भी वहाँ पे इसका मेजरमेंट करता है। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा चारों, एक दो तीन चार यानी फोर्थ। फिफ्टी सेवन में देखिए, फिफ्टी सेवन में पूछ रहा है कि बहुभाषावाद संघर्ष से न्यूनतम प्रभावित देश। बहुभाषावाद यानी कि यहाँ पे देखिए least influence country by conflict related to multilingualism, यानी कि जो भाषावाद होता है यानी भाषाएं जो होती है उसमें मल्टीपल लैंग्वेज का उपयोग जब हो जाता है तो उसमें एक भाषा दूसरे से संघर्ष करती हैं। तो इसमें कह रहा है कि कौन सा देश है जो इससे सबसे कम प्रभावित है, तो नाइजीरिया, साइप्रस, वेनेजुएला या फिर बेल्जियम। इसमें जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ये वेनेजुएला है, जहाँ पे मल्टीलिंग्विज्म बहुत कम, उसका कॉन्फ्लिक्ट जो है बहुत कम है, यानी लीस्ट इन्फ्लुएंस है उसका यहाँ पे। चलिए फिफ्टी एट देखते हैं। इसमें दिया है कि बुक्स और एक तरफ आथर दिया है, population geography, geography of population, geography of life and death, a prologue to population geography. देखिए NET वाले बैच में हमने एक अलग से आप लोगों को कराया है कि टोटल जो पॉपुलेशन Geography से रिलेटेड बुक्स हैं, ठीक, पॉपुलेशन Geography की जो जितनी बुक्स हैं उसका अलग से कलेक्शन हमने आपको कराया है, उसके लेखक के बारे में बताया है। तो फिफ्टी एट में देखिए आपका दिया है कि पॉपुलेशन Geography किसका है, तो पॉपुलेशन Geography आपका क्लार्क का है। Geography ऑफ पॉपुलेशन ध्यान रखिएगा, पॉपुलेशन Geography किसका है, क्लार्क का है, और Geography ऑफ पॉपुलेशन किसका है, तो ये आपका ट्रेवार्था का है। Geography of life and death, तो ये geography of life and death ये एल डी स्टाम्प्ट का है, ठीक, मृत्यु और जीवन का भूगोल। उसके बाद अब प्रोलॉग टू पॉपुलेशन Geography ये आपका जेलिंस्की का है। तो इस आधार पे जो आंसर आपके पास मिल जाएगा फर्स्ट होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया है कि एस्टॉन्सिया क्या है, ये भी देखिए नया वर्ड्स आपको देखने को मिला, यानी कि जो ज्योग्राफिकल वर्ड्स हैं उस पर भी आपको पकड़ बना के रखनी है, ठीक। तो ज्योग्राफिकल वर्ड्स में पूछा है कि एस्टांसिया का है। एस्टांसिया जो है ये अर्जेंटीना का बृहद जो कैटल फार्म होता है, पशु फार्म होता है, उसी को बोला जाता है एस्टांसिया, ठीक। सिक्सटी नंबर का देखिए, समय तथा दूरी बढ़ने पर जो एसेसिबिलिटी होती है, यानी टाइम भी बढ़ जाए डिस्टेंस भी बढ़ जाए, तो जो एसेसिबिलिटी होती है, अभिगम्यता होती है, वो बढ़ती है या घटती है या फिर समान रहती है, ये पहले घटती है फिर बढ़ती है। तो जब दूरी भी बढ़ जाए और समय भी बढ़ जाए तब क्या होगा, एसेसिबिलिटी भी क्या हो जाएगी, घट जाती है, अभिगम्यता। कैसे, जैसे मान लीजिए कोई यहाँ पे रह रहा है तो यहाँ से नज़दीक पहुँच जाएगा, यानी कि इसका इस क्षेत्र से जो एसेसिबिलिटी है वो कम समय यानी बहुत जल्दी ये पहुंच पाएगा, बढ़ी है। लेकिन जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ा देंगे, ठीक, और मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में ये दस मिनट लेता है तो इसको क्या करते हैं, तीस तीस मिनट कर दिए हैं, ठीक। तो यहाँ पे जो एसेसिबिलिटी होगी, जैसे ही तीस मिनट मान लीजिए उसकी डिस्टेंस या टाइम को बढ़ा दिया जाएगा तो वो एसेसिबिलिटी घट जाएगी। तो वही यहाँ पे बात कर रहा है, बस प्रश्न इसको समझना ही है आपको कि कह रहा है कि with increase the time and distance accessibility क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, यानी कि जो अभिगम्यता है वो घट जाएगी, ठीक। उसके बाद देखिए सिक्सटी वन नंबर में कि who formulated the gravity model which demonstrates the relationship between population size, distance and migration. चलिए ये प्रश्न आपका जो दिया गया है तो इसमें कह रहा है कि प्रवास, दूरी, जनसंख्या आकार के मध्य संबंध प्रयोग को गुरुत्व मॉडल के द्वारा किसने प्रदर्शित किया। देखिए इसको हमने अधिवास भूगोल में आप लोगों को कराया है, ठीक। हालांकि ये जो आपका RPSC का सिलेबस है उसमें आपका ये अधिवास में तो है ही, प्लस प्रैक्टिकल Geography में भी दे रखा है, ठीक। तो यहाँ पे दिया है कि जो प्रवास, दूरी और जनसंख्या के आकार के मध्य संबंध प्रयोग को गुरुत्व मॉडल के द्वारा किसने प्रदर्शित किया। तो गुरुत्व मॉडल तो ये किसका है, रैली का है। फुटकर गुरुत्वाकर्षण मॉडल जो है, ठीक, इसी से संबंधित है। तो यहाँ पे जो आपका प्रवास से जब बात किया जाए दूरी और जनसंख्या आकार के मध्य संबंधों की हो, तब वहाँ पे जो गुरुत्व मॉडल दिया था ये जी के जिफ ने दिया था, ठीक। किसने दिया था, जी के जिफ ने दिया था। सिक्सटी टू में देखिए, परिवहन के आधार पर परिपूरकता, मध्यवर्ती आपूर्ति का अभाव, विनिमयता, परिवहन के माध्यम, परिवहन के माध्यम। सही उत्तर आपको पहचानना है। यहाँ पे कह रहा है कि परिवहन के आधार कौन से हैं। परिपूरकता, ये देखिए जब आपको ट्रांसपोर्ट Geography पढ़ाया जाएगा तो उसमें डायरेक्ट आपका यही चीज़ मेंशन ही होगा, ठीक। और अलग-अलग जैसे टाफे गुरिल का मॉडल है, ठीक, टाफे, और उसमें आपका दो तीन मॉडल और हैं जिसको आपको देखना पड़ेगा। तो उसमें डायरेक्ट आपका ये चीज़ें मेंशन है कि परिपूरकता, मध्यवर्ती आपूर्ति का अभाव। ट्रांसपोर्टेशन Geography आप लोगों ने जो पढ़ा होगा उसमें आप देखेंगे खुद ही, ठीक। तो सिक्सटी टू में जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि परिवहन के आधार में देखिए परिवहन के माध्यम ये आपका इसमें शामिल नहीं होता है, केवल आपका परिपूरकता, मध्यवर्ती आपूर्ति का अभाव और विनिमयता, lack of intervening opportunity, transfer transferability और आपका यहाँ पे कम्प्लीमेंट्री कंप्लीमेंटरिटी ये आपका इसमें शामिल किया जाता है कि इसमें परिवहन के आधार में, जबकि परिवहन माध्यम को जो है इसमें शामिल नहीं किया जाता है। ठीक, तो इस आधार पे आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा फर्स्ट। अगला देखिए 63, for his model of industrial location Weber makes use of, यानी अपने औद्योगिक अवस्थिति मॉडल के लिए वेबर ने क्या प्रयोग किया? आइसोगान, आइसोफिन, आइसोडॉपिन या आइसोटेक। ठीक, तो क्या उपयोग किया इन्होंने? इन्होंने आइसोडापिन का उपयोग किया था कि जो समान लागत वाली रेखाएँ हैं उसको मिलाने वाले, समान लागत वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखाओं को ही इन्होंने आइसोडापिन कहा था। किसने? वेबर ने। ठीक, अब आपसे यहाँ पे देखिए एक प्रश्न है, आइसोटिम क्या है, वो भी इसी से संबंधित है और इसका उपयोग किसने किया था, ये हमने आपको पीजीटी वाले में भी कराया है और NET में भी कराया है, डायरेक्ट उसमें मेंशन भी किया है। ठीक, तो आपको ये बताना है कि आइसोटिम क्या है, है तो इसी की तरह लेकिन थोड़ा सा इसमें अंतर है। और इसको किसने उपयोग किया, जैसे आइसोडापिन को किसने किया, वेबर ने, तो आइसोटिम को किसने उपयोग किया, ये आप लोग के लिए यहाँ पे प्रश्न है। आगे देखिए चौंसठवां नंबर है कि निम्न युग में से कौन सा सही सुमेलित है। ग्रेविटी मॉडल जिफ का है, रैली का प्रतियोगी प्रवासी निदर्श, स्टॉफर का अंतरालयी अवसर निदर्श या फिर हैगर स्टैंड का न्यूनतम प्रयास सिद्धांत। अब देखिए ग्रेविटी मॉडल जो जनसंख्या प्रवास दूरी के संबंध में है वह जिफ का है, लेकिन यहाँ पे जो ग्रेविटी मॉडल है ये आपका डायरेक्ट रायली का होगा। उसके बाद कम्पिटेटिंग माइग्रेंट्स मॉडल ये आपका रैली का नहीं है। न्यूनतम प्रयास सिद्धांत आपका ये जी के जिफ का है, लीस्ट एफर्ट थ्योरी। ठीक, तो ये हैगर स्टैंड का नहीं है, हैगर स्टैंड का प्रसार सिद्धांत है। देखिए यहाँ पे आपका जो सही सुमेलित है ये स्टॉफर का है, इंटरवीनिंग अपॉर्चुनिटी मॉडल जो है इसका है, स्टॉफर का है। ठीक, यूजीसी में भी आपका कई बार पूछा गया, जीआईसी में पूछा गया है। <clears throat> 65 देखिए, who, who are the following develop by concept of population potential, जनसंख्या संभाव्य या जनसंख्या विभव संकल्पना का विकास किस विद्वान ने किया था, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जनसंख्या विभव की जो संकल्पना है इसके विकास का जो श्रेय जाता है ये स्टीवर्ट और वारनेट को जाता है। ठीक, उसके बाद देखिए 66, रेवेंस्टीन का जो प्रवास सिद्धांत है उसके अनुसार कौन सा कथन इसमें सही है, यानी कि जनसंख्या में जो मॉडल है, सैडलर हो गया, रेवेंस्टीन हो गया, सभी को आपको पढ़ना है। रेवेंस्टीन के प्रवास सिद्धांतों के अनुसार कौन सा कथन सही है?
प्रवासियों की संख्या लंबी दूरी पार करती है। प्रवास अवस्थाओं की श्रृंखला क्रम में संपन्न नहीं होता है, नहीं दे दिया डायरेक्ट, संपन्न होता है। <clears throat> आगे देखिए, प्रवास की मुख्य प्रत्येक मुख्य धारा क्षतिपूर्ति प्रतिधारा उत्पन्न नहीं करती है, ये सभी क्षतिपूर्ति प्रतिधारा उत्पन्न करती हैं, ठीक। उसके बाद देखिए, कम दूरी के लिए पुरुषों की अपेक्षा महिलाएँ अधिक प्रवासी होती हैं, तो ये बात सही है। रेवेंस्टीन के प्रवास सिद्धांत के अनुसार ये सही है कि कम दूरी के लिए पुरुषों की अपेक्षा महिलाएँ अधिक प्रवास करती हैं। कैसे? जैसे गांव में आप जानते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह शादियां हो जाती हैं तो पुरुष दूसरी जगह रहने नहीं जाते, बल्कि किसका प्रवास होता है? महिलाओं का प्रवास होता है, ठीक। आगे देखिए सिक्सटी सेवन, तो इसमें दिया है कि निम्नांकित भारतीय राज्यों में से कौन सा जननांकी संक्रमण की अंतिम अवस्था में पदार्पण कर रहा है? तो जननांकी संक्रमण की अंतिम अवस्था में पदार्पण यानी कि जो राज्य थोड़ा विकसित होगा, ठीक, ज़्यादा वहाँ के लोग जागरूक होंगे, नगरीयता वहाँ पे अच्छी होगी, ठीक, यानी कि जो रूरल एरिया वो कम होगा, अर्बन एरिया ज़्यादा होगा। तो यहाँ देखिए पश्चिम बंगाल, सिक्किम, हरियाणा, गोवा, तो ये आपका जो है जनसंख्या संक्रमण की अंतिम अवस्था में जो है गोवा शामिल है, यानी इसे शामिल किया जा रहा है। सिक्सटी एट में देखिए, केंद्रीय स्थल सिद्धांत के बारे में कौन सा सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है? ये कस्बों के आकार को स्पष्ट करता है, ये सही बात है। इसका प्रतिपादन किसी भूगोलवेत्ता द्वारा नहीं किया गया है, भूगोलवेत्ता के द्वारा ही किया गया है। अर्थशास्त्री भी हैं वो, कौन है? क्रिस्टालर महोदय, ठीक। तो इसमें कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है, तो यही आपका सही नहीं है, जबकि इसमें कस्बों के वितरण को ही स्पष्ट किया जाता है, उनकी संख्या भी बताई जाती है, ठीक। आगे देखिए सिक्सटी नाइन, लॉस के द्वारा प्रतिपादित, ये सभी हमने कराया है। लॉस द्वारा प्रतिपादित सामान्य अवस्थिति सिद्धांत में निम्न में से कौन सी मान्यता सही नहीं है? अभी देखिए क्रिस्टालर का जो आलोचना किसने किया था? लॉस ने ही किया था। हालांकि यहाँ पे लॉस का जो अवस्थिति सिद्धांत उसके बारे में बात किया जा रहा है, जबकि क्रिस्टालर का क्या था कि सेंट्रल प्लेस थ्योरी था क्रिस्टालर की। और यहाँ पे लॉस की कौन सी थ्योरी है? इसने जनरल थ्योरी ऑफ लोकेशन के बारे में लॉस ने बताया है। तो यहाँ पे देखिए कह रहा है कि इसकी मान्यता में कौन सा सही नहीं है जो इनके सामान्य अवस्थिति सिद्धांत के अंतर्गत है, ठीक। तो इसमें जो सही नहीं है वह आपका उत्पादन आपूर्ति की, यहाँ पे जो उत्पादन की, उत्पाद की आपूर्ति लचीली है, ये आपका गलत है। जबकि क्षेत्र एक समग्र समरूप मैदान है, ये भी इन्होंने बोला है। मूल्य वृद्धि के साथ उत्पादन, उत्पाद की मांग में कमी होती है, सही है।
क्योंकि जब मूल्य बढ़ जाएगा तो उत्पाद की डिमांड कम हो जाएगी। उत्पादन जो है केंद्र से दूरी के साथ उत्पाद की मांग में भी कमी आती है, ठीक। जैसे केंद्र से दूरी बढ़ती जाएगी तो उत्पाद की जो डिमांड है यानी प्रोडक्ट की जो डिमांड है वो क्या होगी, घटती जाएगी। तो यहाँ पे लॉस ने जो ये मॉडल दिया उसमें उन्होंने इसी बात का जिक्र किया है, ठीक। तो इसमें उन्होंने बोला कि जो उत्पाद की आपूर्ति है ये लचीली नहीं होती, बल्कि वह केंद्र से दूरी के साथ उसमें परिवर्तन होता है। मूल्य में वृद्धि पे जो प्रोडक्ट होता है उसकी डिमांड जो है कम हो जाती है। चलिए सत्तर नंबर का प्रश्न देखिए, which one of the following pairs is not correctly matched, कौन सा इसमें सही सुमेलित नहीं किया गया है, ठीक। तो इसमें सही सुमेलित जो आपका नहीं किया गया है, यह देखिए आमलैंड का उपयोग किसने किया है, तो आंद्रे एलिक्स राइट है। नगर क्षेत्र की बात किया है किसने, यानी अर्बन फील्ड की, सिटी रीजन ध्यान रखिएगा, सिटी रीजन शब्द आए तो कौन किया है, तो ये आपके गैडीज हैं सिटी रीजन के लिए, ठीक। जबकि यहाँ पे पूछा है नगर क्षेत्र यानी अर्बन फील्ड के लिए स्मेल्स हैं। चलिए अगला दिया है कि हिंटरलैंड, अर्बन हिंटरलैंड के लिए कौन सा शब्द यूज किया गया है, किसने किया है, तो ये हैरिस, हैरिस ने नहीं किया है, ये ग्रीन के द्वारा ये प्रभाव क्षेत्र यानी स्फेयर ऑफ इन्फ्लुएंस के बारे में ग्रीन ने बताया है, तो ये सही है। तो यहाँ पे पूछ रहा है सुमेलित नहीं है, तो जो अर्बन हिंटरलैंड ये हैरिस नहीं है, तो यही इसमें राइट हो जाएगा थर्ड। सेवेंटी वन देखिए, निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है। अभी आपने देखा कौन सा सही नहीं है, अब देखिए कौन सा सही है। तो नगरीय भूदृश्य की जो अवधारणा ये बर्कले विचारधारा से संबंधित है, नहीं। क्षेत्रीय विज्ञान यानी कोरोलॉजिकल क्लोरोलॉजी ब्रिटिश स्कूल से संबंधित है, नहीं। जर्मन के से है ये। लैंडसाफ्ट फ्रांसीसी से नहीं, जर्मन से है। उसके बाद देखिए नगरीय पारिस्थितिकी अर्बन इकोलॉजी शिकागो विचारधारा है, ठीक। तो अर्बन इकोलॉजी शिकागो विचारधारा ये आपका राइट है। तो अलग अलग जो संप्रदाय हैं, विचारधाराएं हैं, इसको भी आपको ध्यान दे के चलना है। देखिए विचारधाराओं के बारे में हमने पीजीटी में आप लोगों को कराया है। आगे देखते हैं सेवेंटी टू, तो इसमें दिया है कि बर्गेस का जो संकेंद्रीय मॉडल सिद्धांत है, मेखला सिद्धांत है, उसमें जो फोर्थ नंबर की पेटी है उसमें क्या चीज़ आता है या किसको शामिल किया जाता है। जो फोर्थ नंबर की पेटी है उसमें एकल परिवार का वास होता है, ठीक। तो राइट आंसर थर्ड है। सेवेंटी थ्री में देखिए दिया है कि केंद्रीय स्थल की केंद्रीयता सर्वोत्तम ढंग से कहाँ पे दिखाई देती है। जो केंद्रीय स्थल है उसकी केंद्रीयता सर्वाधिक स्पष्ट रूप में कहाँ पे दिखाई देगी, इसके लोकेशन पे या साइज पे या इसके इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर पे या इसके पृष्ठ प्रदेश में निर्वासित जनसंख्या के लिए जो कार्य किए जा रहे हैं उस पर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका, The function provided for population of its hinterland, यानी कि इसके पृष्ठ प्रदेश में जो जनसंख्या रह रही है उनके लिए जो कार्य कराए जा रहे हैं, उनको जो फंक्शंस प्रोवाइड किए जा रहे हैं, वही क्या है, उनकी केंद्रीयता को अच्छे तरीके से बताती है। तो राइट आंसर इसमें डी हो गया। अगला देखिए seventy four, which of the following use the ternary ternary diagram ternary diagram for the first time in functional qualification of town in census of India 1961। कह रहा है कि किस विद्वान ने भारत की जनगणना 1961 में कस्बों के प्रकार्यात्मक वर्गीकरण के लिए त्रिआधारी आरेख का सर्वप्रथम प्रयोग किया। तो सर्वप्रथम भारतीय जनगणना के संबंध में किसने त्रिआधारी आरेख का उपयोग किया था? तो वो महोदय हैं ए मित्रा जी। ठीक, उसके बाद देखिए who are the following was the founder of concept of regional planning. चलिए ये भी अच्छा है प्रश्न आपका, रीजनल प्लानिंग की अवधारणा के संस्थापक कौन है? तो रीजनल प्लानिंग अवधारणा के संस्थापक हैं बी मकाय। सेवेंटी सिक्स में देखिए, यानी फैक्ट वाले प्रश्न आपके इसमें ज़्यादा पूछे गए हैं। निम्न भूगोलवेत्ताओं में से किसका संबंध स्थानीय विचारधारा से नहीं है? यानी स्पेशियल स्कूल ऑफ थॉट से किस भूगोलवेत्ता का संबंध नहीं है? तो स्पेशियल स्कूल ऑफ थॉट से जो भूगोलवेत्ता संबंधित नहीं है वो है एल डी स्टॉम्ट, जबकि हैगरस्टैंड, बीजे अल्बेरी, क्रिस्टालर ये सभी जो है स्पेशियल स्कूल ऑफ थॉट से रिलेटेड हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं seventy seven, which of the following is correct sequence of activity in planning process, यानी कि जो नियोजन प्रक्रिया है उसमें कौन सा क्रम सही तरह से आपको दिखाया गया है। तो नियोजन प्रक्रिया में सबसे पहले क्या किया जाता है, किसी चीज़ का परसेप्शन किया जाता है, ठीक, प्रत्यक्षीकरण होता है, फिर उसका रिवेलेशन किया जाता है, प्रकटीकरण होता है, फिर उसका उसकी तैयारी की जाती है, यानी कि प्रिपरेशन होता है, परियोजना का निर्माण के लिए होता है, ठीक। जब ये सभी हो जाता है फिर फाइनली क्या होता है, उसका कार्यान्वयन होता है, यानी एक्सिक्यूशन होता है। तो राइट यहाँ पे आपका फोर हो जाएगा। आगे देखिए विच ऑफ द फॉलोइंग, यानी कि सेवेंटी एट है, तो इसमें दिया है कि which of the following pairs is not correctly matched, कौन सा जो है सही सम्मिलित नहीं है। मार्क्स का ऐतिहासिक भौतिकतावाद सही है, ये रोस्टो का आर्थिक विकास की अवस्थाएं सही है। गोल्ड ने, देखिए हमने बात किया ना, गोल्ड मॉरिल टॉफे परिवहन विकास की अवस्थाओं के बारे में इन्होंने बात किया था, तो बात सही है। जबकि सुमेलित नहीं है जो नवाचरण विस्तरण यानी कि इनोवेशन डिफ्यूजन, ये हैगर स्टैंड ने दिया था, लॉस ने नहीं दिया था।
सेवेंटी नाइन में देखिए निम्न में से कौन सा लक्षण क्रोड उपांत निर्देश से सुमेलित नहीं है? ठीक, क्रोड उपांत निर्देश से जो सुमेलित नहीं है वह आपका क्रोड प्रदेश का विकास समृद्ध उपांतों की कीमत पर नहीं है, बल्कि क्या होता है वो उपांतों की कीमत पर ही होता है, यहाँ पे नहीं लिखा है, इसलिए आपका ये सुमेलित नहीं है, तो यही आपका सही हो जाएगा। आगे देखिए, वनथ्यूनेन के भूमि उपयोग मॉडल में सातवीं पेटी किसे व्यक्त करती है? वनथ्यूनेन का जो मॉडल है उसमें सात पेटियों की बात की है इसमें, और इसमें पूछा है कि जो लास्ट वाली पेटी है या सातवीं पेटी होती है वह क्या प्रदर्शित करती है? अन्न उत्पादन को, भू पशुपालन को, बंजर भूमि को, जलाऊ लकड़ी उत्पादन को, तो वह आपका बैरन लैंड को शो करती है, यानी बंजर भूमि को प्रदर्शित करती हैं। ठीक, जो लास्ट वाली पेटी है। एट्टी वन में देखिए निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें दिया है एक तरफ की आपका स्पेशल टेक्निक्स जो वीवर का है, एम्पेरिकल टेक्निक्स, ये आपका प्रश्न हम लोग देख रहे हैं एट्टी वन। ठीक, कौन सा नंबर है? एट्टी वन। तो इसमें कह रहा है सुमेलित नहीं है, तो सांख्यिकी तकनीक, स्टैटिस्टिकल टेक्निक से बीवर है, राइट है। अनुभाविक तकनीक से जोनासन है, ये भी राइट है। परिमाणात्मक गुण प्रधान तकनीक से बेकर है, ये भी राइट है। एकल तत्व तकनीक सिंगल एलिमेंट टेक्निक से क्रेसी है, ये आपका रॉन्ग है। तो यहाँ पे जो सुमेलित नहीं है ये आपका फोर्थ है। ठीक, आगे देखते हैं eighty two, location of economic activities, location of economic activities के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं ई एम हूवर, ये कराया भी है मैंने। अगला देखिए, which one of the following industrial location option would be correct in the event of material index according to Weber. ठीक, तो यहाँ पे दे रहा है कि वेबर के अनुसार, वेबर के अनुसार कौन सा जो है पदार्थ सूचकांक पूर्णतः एक के बराबर हो तो औद्योगिक स्थिति का सही विकल्प निम्न में से कौन सा होगा। ये देखिए आप लोगों को हमने परिवहन मॉडल जब पढ़ाया तो उसमें आपका जो अल्फ़ा बीटा गामा इंडेक्स निकाला जाता है, ठीक, जो एज और वर्टेक्स आप लोग पढ़ते हैं ना, उसमें जो वेबर के अनुसार देखिए दिया है कि पदार्थ सूचकांक पूर्णतः एक के बराबर, यदि एक के बराबर हो तो औद्योगिक अवस्थिति कहाँ पे होगी, यानी जो पदार्थ का सूचकांक है वह एक आ जाए तो अवस्थिति कहाँ पे होगी, जो इंडस्ट्री है वो कहाँ पे लगाई जाएंगी। तो इंडस्ट्री कहाँ पे लगाई जाएगी, बाजार, यानी पदार्थ जो कच्चा माल है या बाजार या इन दोनों के मध्य कोई एक बिंदु पे, यानी कि चाहे जहाँ पे कच्चा माल मिल रहा है वहाँ लगा दें, चाहे बाजार में लगा दें, या फिर इनके बीच कोई बिंदु ले लें वहाँ पे लगा दें। ठीक, अगला देखिए एट्टी फोर में दिया है कि निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है।
तो जो इसमें सही सुमेलित नहीं है उसको देखते हैं। न्यूनतम लागत सिद्धांत वेबर का है, लीस्ट कॉस्ट थ्योरी। देखिए लीस्ट एफर्ट थ्योरी किसकी है? जी के जिफ का है। लीस्ट कॉस्ट थ्योरी लागत की बात करा तो वेबर का है। परिवहन लागत का यानी ट्रांसपोर्ट कॉस्ट का हुवर का है, सही है। बिहेवियरल जो थ्योरी है ये स्मिथ का नहीं है। बाजार क्षेत्र सिद्धांत यानी market area theory Fitter and Hotelling का राइट है। तो इसमें सही सुमेलित जो नहीं है ये आचरण सिद्धांत है। अगला देखिए 85, कौन सा कथन सही है? ठीक, कौन सा कथन सही है? बाजार संतुलन मांग व आपूर्ति वक्रों के प्रतिच्छेदन बिंदु से चिन्हित होता है। यहाँ पे देखिए 85 हम लोग देख रहे हैं, कौन सा सही है? बाजार संतुलन मांग व आपूर्ति वक्रों के प्रतिच्छेदन बिंदु से चिन्हित होता है। औद्योगिक इतिहास में औद्योगिकरण का कोई साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, है तभी तो औद्योगिक इतिहास है। यदि साक्ष्य नहीं होता तो औद्योगिक इतिहास उसे क्यों कहते हैं? समूहन अर्थव्यवस्थाएं साझा सुविधाओं और सेवाओं से नहीं पहचानी जाती। तो समूहन की बात हुई है तो साझा सुविधाएं तो होंगी वहाँ पे, तो नहीं कह रहा है तो ये गलत हो गया। आधुनिक उद्योगपति परिवर्तनशील लागतों का मूल्यांकन नहीं करते हैं। जो आधुनिक उद्योगपति हैं ये सबसे ज़्यादा ध्यान जो है परिवर्तनशील लागतों पर ही करते हैं उसके मूल्यांकन के लिए, तभी तो ये आगे बढ़ पाएंगे। तो इसमें इसलिए नहीं दिया तो ये भी गलत हो गया। सही आपका जो हो जाएगा केवल बाजार संतुलन मांग व आपूर्ति वक्रों के प्रतिच्छेदन बिंदु से चिन्हित किया जाता है। 86 में देखिए, 86 में पूछ रहा है कि परिवहन प्रणाली के विकास की अवस्थाओं का सही क्रम कौन सा है? सहजीवन सहायक अभिभावी या सिम्बायोसिस प्रीडोमिनेंट ऑक्सिलरी या फिर प्रीडोमिनेंट ऑक्सिलरी सिम्बायोसिस। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाए सहजीवन अभिभावी और सहायक। ये जो है परिवहन प्रणाली के विकास की अवस्थाओं का जो सही क्रम है। तो 86 का जो राइट आंसर हो जाएगा 2 हो जाएगा। 87 में आ जाइए, which are the following statement not correct. तो इसमें कौन सा सही नहीं है? जल प्रतिरूप स्थानिक अंतःक्रियाओं के रूप को नियत करने में सहायक नहीं है, तो ये सहायक होता है, नहीं दिया है तो गलत हो गया यही। तो जो सही नहीं है पहले वाला आ गया। दूसरा देखते हैं, जल जाल घनत्व अभिगम्यता का एक मोटा मापन है, ये भी सही है, क्योंकि जो density of network is a rough measure of accessibility. ठीक, जो रफ यानी कि कठिन मापन जो करता है वो आपका डेंसिटी ऑफ नेटवर्क है, यानी जाल घनत्व की एसेसिबिलिटी है। संयोजकता एक ज-, एक जाल में नोडों व कड़ियों से संबंधित है, सही है। जाल का संगठन नोड व कड़ियों के पदानुक्रम को चित्रित करता है, ये भी सही है। तो गलत जो आपका हो गया फर्स्ट है, फर्स्ट जो है ये आपका यहाँ पे रॉन्ग है, वही पूछा है। 88 में देखिए कौन सा कथन जो है राजनीतिक भूगोल की पारिभाषिक संकल्पना के बारे में सही है। तो राजनैतिक भूगोल की जो परिभाषिक संकल्पना है उसके बारे में सही जो है आपका क्षेत्र व क्षेत्रीयता अविभाज्य रूप से अंतर संबंधित होते हैं, ये आपका इससे संबंधित है। आगे देखते हैं एट्टी नाइन, एट्टी नाइन में पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सी विशेषता राष्ट्र राज्य से संबंधित नहीं है। कौन सी विशेषता राष्ट्र राज्य से संबंधित नहीं है? तो इसमें आपका यह चरम भौगोलिक अनुभूति नहीं होता है, जबकि स्वतंत्र राज्य होते हैं और निवासी जो है राष्ट्रीय साहचर्य का भाव रखते हैं, सुपरिभाषित भूभाग भी होता है, जबकि चरम भौगोलिक अनुभूति यहाँ पे नहीं होती है। नाइन्टी देखिए कौन सा कथन सही है, इसमें पूछ रहा है सीमांतों व सीमाओं का प्रयोग भौगोलिक साहित्य में पर्यायवाची शब्दों के रूप में होता है। कौन सा कथन सही है? नब्बे नंबर देखिए, तो इसमें कह रहा है कि जो सीमांत हैं और जो सीमाएं हैं इनका लगभग एक दूसरे के लिए ही उपयोग किया जाता है। पर्यायवाची का मतलब तो यही हुआ एक दूसरे के लिए, लेकिन ये आपका गलत है क्योंकि इन दोनों में काफ़ी डिफरेंस होता है। सीमाएं संप्रभुता का आवश्यक अवयव नहीं है, सीमाएं संप्रभुता का आवश्यक अवयव होती हैं। Boundary is boundaries are essential component of sovereignty. संप्रभु राज्य सीमाओं द्वारा विभाजित होते हैं। तो 90 नंबर में आपका, चूँकि यहाँ पे आवश्यक नहीं दिया तो इसलिए ये भी गलत हो गया। तीसरा विकल्प देखिए, संप्रभु राज्य सीमाओं द्वारा विभाजित होते हैं, ये आपका राइट है क्योंकि संप्रभुता है तो उसमें अलग अलग सीमाएं होंगी। संप्रभु राज्य सीमांतों द्वारा विभाजित होते हैं तो राज्य सीमांतों द्वारा नहीं होते बल्कि सीमाओं द्वारा होते हैं। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा थ्री, नाइन्टी थ्री। नाइन्टी वन में देखते हैं तो नृजाति के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो कोई अकेली विशेषता नृजाति को इंगित नहीं करती, बात सही है क्योंकि उसमें कई चीज़ें सम्मिलित की जाती हैं। नृजातीयता क्षेत्रीय सांस्कृतिक विविधता का प्रमाण है, बात सही है ये, ठीक। भूभागीय पृथक्करण नृजातीय पहचान का एक सबल और पुष्टिकारक लक्षण है, ये भी सही है। कोरियावासी कोरियाई में, कोरियाई में रहते हुए एक नृजातीय वर्ग के रूप में पहचाने जाते हैं, ये आपका गलत है क्योंकि ये नृजातीय वर्ग के रूप में नहीं पहचाने जाते। देखिए इसमें पूछ रहा सही नहीं है तो आपका हो जाएगा डी। आगे देखते हैं नाइन्टी टू, निम्न में से कौन सा कथन कल्चरल इकोलॉजी, नाइन्टी टू में देखिए कल्चरल इकोलॉजी की बात कर रहा है, इसके संबंध में कौन सा गलत है यानी सही नहीं है। इसका संबंध सांस्कृतिक वर्ग और इसके प्राकृतिक पर्यावरण से है, बात सही है ये।
ठीक, ये मानव समाजों में अनुकूल प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है, ये भी सही है। सभी समाज समान सामाजिक विकास अवस्थाओं से गुजरते हैं, ये गलत है, क्योंकि सभी समाज जो है समान विकास की अवस्थाओं से नहीं गुजरते हैं। ये मानव पारिस्थितिकी का एक समूह, ये राइट है। तो इसमें देखिए सही नहीं जो है आपका ये है थ्री, ठीक, नाइन्टी टू का थ्री। नाइन्टी थ्री में देखिए सांस्कृतिक क्षेत्रों का अवरोही क्रम में, यानी कि सबसे बड़ा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा, और ये प्रश्न आपका यूजीसी में तीन बार पूछा गया है, ठीक, 93। तो इसमें जो आपका अवरोही क्रम है सबसे बड़ा क्या होता है देख लीजिए, सांस्कृतिक मंडल होता है, उसके बाद परिमंडल आ जाता है, परिमंडल में भी प्रदेश आता है, तो राइट आंसर आपका सेकंड हो गया। 94 में देखिए नॉन पैरामेट्रिक, देखिए तीसरा प्रश्न इससे non parametric test are also known as, हमने बताया कि पैरामेट्रिक नॉन पैरामेट्रिक क्या होते हैं, फिर से सुन लीजिए। पैरामेट्रिक में टी टेस्ट हो गया, जेड टेस्ट हो गया, एफ टेस्ट हो गया शामिल होते हैं। नॉन पैरामेट्रिक में काई स्क्वायर टेस्ट आपका शामिल होता है, ठीक, एस टेस्ट हो गया, मैन व्हिटनी यू टेस्ट होता है। तो इसमें कह रहा है कि अप्रचालित परीक्षण इस नाम से भी जाने जाते हैं, यानी कि जो नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है उसको किस और नाम से भी जाना जाता है। तो जो नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है उसे वितरण रहित, ठीक, यानी डिस्ट्रीब्यूशन फ्री टेस्ट के रूप में जाना जाता है। अगला देखिए नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव में जो पूछा है इसमें भी कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। तो इसमें हम लोग देखते हैं 95 में मार्कोनी प्रक्रियाएं एक संक्रमण प्रायिकता आव्यूह में चित्रित होती हैं। प्रैक्टिकल वाला है देखिए, प्रोबेबिलिटी मैट्रिक्स वाला। तो मार्कोनी प्रक्रियाएं एक संक्रमण प्रायिकता आव्यूह में चित्रित होती हैं। उसके बाद मार्को प्रक्रिया यादृच्छिक व क्रमबद्ध दोनों प्रभावों का परिणाम है, ठीक, 95 में। तो ये दोनों प्रभावों का परिणाम, यह बात सही है। मार्को श्रृंखला निदर्श में एक समय टी की स्थिति अपने पूर्ववर्ती समय की स्थिति पर पूर्णतः निर्भर रहती है, तो ये भी आपका राइट है। उच्चतर क्रमों की श्रृंखला मार्को श्रृंखला निदर्श में निर्देशित नहीं की जाती हैं, तो यहाँ देखिए ये निर्देशित की जाती हैं जबकि दिया है नहीं, तो इसमें पूछा भी नहीं है, तो इसलिए उत्तर भी आपका नहीं हो जाएगा, यानी कि डी हो जाएगा, चार हो जाएगा। 96 में देखिए इसमें दे रहा है कि उस स्थिति में जब जो दो प्रतिगमन रेखाएं एक दूसरे को पूरी तरह से ढक देती हैं तब सहसंबंध का मान क्या होगा। चलिए अच्छा प्रश्न यहाँ पे है, कह रहा है कि उस रिग्रेशन में या two regression line overlap completely to each other, एक दूसरे को जो है वो कम्प्लीटली ओवरलैप कर देती हैं। The value of correlation will be, तो जो सहसंबंध है उसका मान यहाँ पे क्या होगा, ठीक। तो जब एक दूसरे को पूरी तरह से ढक देती हैं तो उसका मान आपका क्या होता है, वो एक हो जाता है, ठीक। कोरिलेशन की जो वैल्यू होती है। 97 में देखिए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक। तुलनात्मक निर्णय का नियम, ये लिखते भी चलिएगा, law of comparative judgement Thurstone का है, राइट है। स्केलोग्राम विश्लेषण गटमैन का है, राइट है। कंपोजिट स्टैंडर्ड मेथड गुलफोर्ड का है, राइट है। सामाजिक दूरी मापक्रम तकनीक लिकर्ट का है, यही आपका यहाँ पे सुमेलित नहीं है, ठीक। तो ये आपका सुमेलित नहीं है। फोर्थ नंबर 98 में आते हैं, इसमें लिस्ट वन लिस्ट टू दिया है, ठीक, मैच कराना है। और यहाँ पे देखिए जो कृषि हैं उसके प्रकारों की बात की गई है, जो स्थानांतरणशील कृषि है, ठीक, कौन सी कृषि, जो स्थानांतरणशील कृषि है, तो 98 हम लोग देख रहे हैं। 98 का जो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा, मैच करा लेते हैं। श्रीलंका में चेन्ना कहते हैं स्थानांतरणशील को, ठीक। नगासु जो है ये आपका सूडान की है नगासु, और आपका जो है यहाँ पे ब्राज़ील में रोका कहते हैं, इंडोनेशिया में हुमा कहते हैं। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ, ठीक। तो 98 का आपका डी हो गया, यानी फोर हो गया। 99 पे आते हैं, इसमें भी आपका लिस्ट वन लिस्ट टू से मैच कराना है, ठीक। एक तरफ दिया है कि मूल्य दिया है, मूल्य है और स्थिति लागत सुविधा, ठीक, हम लोग देख रहे हैं 99। तो इसमें जो आपका मूल्य किससे संबंधित होता है, मूल्य जो है आर्थिक लागत से है, ठीक। मूल्य किससे है, आर्थिक लागत से है। और स्थिति किससे है, सुविधा से, यानी जो जहाँ पे सुविधा ज़्यादा रहेगी तो अवस्थिति वहाँ पे की जाएगी लोकेशन। उसके बाद आते हैं लागत की बात करें तो लागत अवस्थिति लागत से संबंधित है। सुविधा की बात करें तो ये समीपता से नज़दीक रहेगा तो ज़्यादा सुविधा रहेगी। हालांकि यहाँ पे थोड़ा सा आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है कि किस तरह से एक दूसरे से मिल रहे हैं, एक टाइप की एक कह सकते हैं आपकी रीजनिंग टाइप का ही ये चीज़ें हैं। तो राइट आंसर ए का टू, बी का फोर, सी का वन और डी का थ्री हो गया। आगे देखिए हंड्रेड और आज का जो लास्ट प्रश्न है, लिस्ट वन लिस्ट टू को मैच कराना है, ठीक। हाउस ऑफर, मैकिंडर, रेडजिल और बोवेन। देखिए बोमैन, बोमैन का ये अभी आपका जुलाई 2000, जून 2020 में जो आपका NET का पेपर हुआ है उसमें पूछा गया ये था।
कौन सा राजनीतिक भूगोलवेत्ता नहीं है? देखिए यहाँ पे हाउस ऑफर है, मैकिंडर, रेडजेल, बोमेन सभी आपके पॉलिटिकल थिंकर्स हैं, पॉलिटिकल जोग्राफर हैं। ठीक, तो यहाँ पे आपका हाउस ऑफर ने भू राजनीति के बारे में बात किया, जियो पॉलिटिक्स के बारे में बात किया। ठीक, और मैकिंडर ने हृदय स्थल सिद्धांत, रेडजेल की बात करें तो इन्होंने लेवेंसराम यानी वास स्थान, न्यू वर्ल्ड की बात करें तो Isa Bowman problem in political geography. ठीक, तो राइट आंसर आपका ये हो गया। तो सौ का आपका फर्स्ट नंबर यहाँ पे आपका राइट होगा। तो आज का जो ये सेशन है यहीं तक हम लोग देखेंगे। टोटल पचास प्रश्नों को आपने सॉल्व किया और इन पचास प्रश्नों को आप जहाँ पे देखिए कई इसमें नई नई थ्योरी देखने को मिली हैं तो उसको भी यहाँ पे नोट कर लेंगे। तो नोट करने से आपको आसानी रहेगी। ठीक, और यहाँ पे ऑलरेडी आपको जो थ्योरी है उसके वीडियोज अपलोडेड हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसको देख पाएंगे। ठीक, और साथ ही साथ यदि आप कोर्स में शामिल होना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। वहाँ जो भी कोर्सेज चल रहे हैं उसका कंप्लीट डिटेल आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.